वैष्णो देवी भवन में नवरात्र की शुरुआत हो गई है, लेकिन कोरोना के चलते इस बार सब कुछ बदला बदला सा है। भक्तों के सिर पर जय माता दी के पटके की जगह मास्क ने ले ली है। माथे पर ना तिलक है, ना गले में चुनरी है। भवन में प्रसाद ले जाना भी मना है। माँ के दरबार से प्रसाद के रूप में मिलने वाले चांदी के सिक्के और नारियल भी नदारद हैं। वहीं 25 साल में पहली बार विदेशी फूल नहीं मंगवाए गए हैं। इस बार विदेशी फूल नहीं आए हैं, सिर्फ देसी फूलों से ही भवन को सजाया गया है। जगह जगह सैनिटाइजर मशीनें लगाई गई हैं, स्वास्थ्यकर्मी तैनात हैं। इस बार किसी तरह के भीड़ भाड़ वाले कार्यक्रम या जागरण नहीं होंगे। श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने सात हजार यात्रियों को हर दिन यहां आने की परमिशन दी है। केंद्र सरकार ने दिल्ली से सीधे कटरा तक वंदे भारत ट्रेन को नवरात्रि में फिर से शुरू करने का फैसला किया था, लेकिन पंजाब में किसान आंदोलन के नाम पर रेल सेवा रोकने से उत्तर भारत सहित मध्य और पश्चिम भारत से भी यात्रियां नहीं पहुंच पा रहे हैं। इससे पहले यहां केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी आए थे। उन्होंने कहा कि आंदोलनकारियों को माता वैष्णो देवी के दर्शन के लिए आ रहे यात्रियों की खातिर तो रेल सेवा नहीं रोकनी चाहिए। माता का दरबार सज गया है, लेकिन कोरोना के चलते इस बार किसी तरह के भीड़ भाड़ वाले कार्यक्रम या जागरण नहीं होंगे। 2019 में कोरोना से पहले उन्नासी लाख चालीस हजार चौंसठ श्रद्धालुओं ने मां के दर्शन किए, जबकि 2018 में पचासी लाख छियासी हजार पाँच सौ इकतालीस श्रद्धालु यहां पहुंचे। पिछले वर्ष शारदीय नवरात्रों में ही पाँच लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने दर्शन किए थे, जिनमें से 50 फीसदी दिल्ली, पंजाब और गुजरात से थे। पहले दिन केवल चवालीस सौ ने ही दर्शन किए। इनमें से 705 यात्री फ्लाइट से भवन पहुंचे। आपको बता दें कि बाहरी राज्यों से आने वालों को कोरोना टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट लानी है और जम्मू कश्मीर के नागरिकों का रैपिड टेस्ट कटरा में प्रवेश द्वार पर होगा। भवन में रेस्टोरेंट भी बंद है और भोजनालय में मिलने वाले मशहूर राजमा चावल और पूड़ी चना भी नहीं मिल रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क सभी के लिए अनिवार्य है। जगह जगह सैनिटाइजर रखे गए हैं। आपको बता दें कि हर साल भवन को नवरात्र में विदेशी फूलों से सजाया जाता है। यह सिलसिला 25 सालों से जारी है।
जब से यहाँ नवरात्र महोत्सव शुरू किया गया है। इटली, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड और कई दूसरे यूरोपियन देशों से रंग बिरंगे फूल सजावट में लगाए जाते हैं। इस बार कोरोना के चलते कोई भी विदेशी फूल नहीं आया है। श्राइन बोर्ड के सीईओ रमेश कुमार ने कहा है कि देश के अलग अलग हिस्सों से आने वाले श्रद्धालुओं के स्वागत के लिए हम तैयार हैं। सुरक्षा के कड़े इंतजाम तो हैं ही, साथ ही साफ सफाई पर भी फोकस है। कोरोना के एसओपी को फॉलो किया जा रहा है। एक दिन में सात हजार तक लोग दर्शन कर सकते हैं और उनके लिए पुख्ता इंतजाम है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.